नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप पच्चीस प्रमुख खबर जानते हैं।
जेएसएससी सीजीएल परीक्षा रद्द की मांग पर दुमका में दस घंटे चक्का जाम। Jharkhand राज्य कर्मचारी चयन आयोग द्वारा इक्कीस बाईस सितंबर को आहूत संयुक्त स्नातक स्तरीय परीक्षा में कथित धांधली व प्रश्न पत्र लीक से मामले को लेकर Jharkhand बंद का दुमका व साहेबगंज में असर देखा गया। दुमका में सिद्धू कान्हू मुर्मू यूनिवर्सिटी के छात्रों के संगठन छात्र समन्वय समिति और आदिवासी क्रांति सेना ने बंद का समर्थन करते हुए दस घंटे तक चक्का जाम कर दिया। बता दें, सुबह सात बजे से शाम पाँच बजे तक फुल्लो झानो चौक पर छात्र व युवा डटे रहे तथा हेमंत सोरेन सरकार की नीतियों के खिलाफ अपने आक्रोश का इजहार करते रहे। छात्र नेता श्याम देव हेम्ब्रम ने कहा है कि पूरे राज्य में जेएसएससी सीजीएल दो हज़ार तेईस परीक्षा में प्रश्न पत्र लीक का आरोप परीक्षार्थी लगा रहे हैं। उन्होंने कहा है कि Jharkhand के अलग अलग हिस्सों से कई छात्रों ने प्रमाण इकट्ठा कर Jharkhand राज्य कर्मचारी चयन आयोग के कार्यालय को सुपुर्द कर दिया है, फिर भी सरकार व आयोग समझने को तैयार नहीं है। छात्रों का आरोप है कि जेएसएससी कार्यालय तमाम सबूतों को लेकर टाल मटोल रवैया अपना रही है। सरकार से हमारी मांग है कि परीक्षा की संपूर्ण व सघन जांच कराई जाए और परीक्षा को रद्द किया जाए। रांची के जयपवन में शारदीय नवरात्र शुरू, फायरिंग के साथ कलश स्थापना। Jharkhand की राजधानी रांची में एक जगह दुर्गा पूजा में अनोखी परंपरा का वर्षों से निर्वहन किया जा रहा है। यहाँ सैन्य सम्मान और फायरिंग के साथ मां दुर्गा के कलश की स्थापना होती है। बता दें, इस वर्ष भी इस परंपरा का पालन किया गया। इसके साथ ही शारदीय नवरात्र की शुरुआत हो गई है। डोरांडा के जयपवन स्थित दुर्गा मंदिर में गुरुवार से शारदीय नवरात्र की शुरुआत हो गई है। यहाँ पर पूरे सैनिक सम्मान के साथ माता रानी के जयकारे के साथ कलश की स्थापना की गई। यहाँ माँ दुर्गा की कोई प्रतिमा स्थापित नहीं की जाती है, कलश पर ही माँ दुर्गा के रूप में आराधना की जाती है। जयपवन के जवानों ने राइफल से तीन बार फायरिंग और बैंड की धुन से मां के आगमन का स्वागत किया। इस मौके पर पुरोहित सहदेव उपाध्याय ने यहाँ की परंपरा और अनुष्ठान की जानकारी दी है। वहीं जयपवन के कमांडेंट राकेश रंजन ने कहा है कि अठारह सौ अस्सी से यहाँ पूजा की परंपरा रही है। विषम परिस्थितियों में हमारे गोरखा जवान प्रदेश की सुरक्षा करते हैं। साहेबगंज में सीजीएल परीक्षा रद्द की मांग पर सड़कों पर उतरे छात्र। हाल ही में जेएसएससी द्वारा आयोजित सीजीएल की परीक्षा को तत्काल रद्द करने की मांग को लेकर साहेबगंज में भी छात्र संगठनों ने गुरुवार को बंद का आह्वान किया है। सुबह से ही विभिन्न छात्र संगठनों ने कॉलेज की कल्याण छात्रावास से छात्र नेताओं की अगुवाई में आंदोलन कर रहे हैं। बड़ी संख्या में छात्र सड़कों पर उतरे हैं और साहेबगंज की विभिन्न दुकानों और प्रतिष्ठानों को बंद कराने का प्रयास किया। बता दें, साहेबगंज कॉलेज के कल्याण छात्रावास से पारंपरिक हथियारों एवं ढोल नगाड़े के साथ छात्र सड़कों पर बंद कराने उतरे। कॉलेज रोड, रेलवे स्टेशन परिसर, पटेल चौक और चौक बाजार इलाके में भ्रमण कर आंदोलनकारी छात्र विभिन्न खुले दुकानों और प्रतिष्ठानों को बंद कराया। इस दौरान आंदोलनकारी छात्रों के द्वारा सरकार के विरोध में नारे भी लगाए गए। छात्र नेताओं का आरोप है कि जेएसएससी के द्वारा हाल में आयोजित सीजीएल की परीक्षा में गड़बड़ी हुई है।
Hemant Soren को पाँच साल का हिसाब और जवाब दोनों देना होगा, बाबूलाल मरांडी। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि सीएम Hemant Soren को पाँच साल का हिसाब देना होगा। राज्य में हुए भ्रष्टाचार और घोटाले को लेकर मैंने कई पत्र मुख्यमंत्री को लिखे हैं। सरकार को पहले ही सचेत करा दिया गया था कि इस तरह की गड़बड़ी हो रही है, इससे खुद बचे और राज्य को भी बचाए। वे गुरुवार को भाजपा प्रदेश कार्यालय में आयोजित प्रेस वार्ता में बोल रहे थे। उन्होंने कहा है कि कई मुद्दों पर मुख्यमंत्री को पत्र लिखा था। साहेबगंज में अवैध तरीके से पत्थर का उत्खनन और अवैध ढुलाई होती रही, अवैध घाटों से भी ढुलाई होती रही। बाबूलाल ने कहा है कि मैंने राज्य सरकार और मुख्यमंत्री को पत्र भी लिखा, मुख्यमंत्री ने पत्र का संज्ञान नहीं लिया। कोयला चोरी सरकार के संरक्षण में हुआ, मुख्यमंत्री को इसे लेकर पत्र भी लिखा था। हाई कोर्ट ने इस मामले की सी बी आई जांच के निर्देश दिए हैं। सी बी आई जांच होने पर दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। ऊर्जा मित्रों ने राजभवन के समक्ष धरना दिया। बिजली विभाग के सैकड़ों ऊर्जा मित्रों ने पांच सूत्री मांग को लेकर गुरुवार को राजभवन के समक्ष एक दिवसीय धरना दिया है। जुलूस में शामिल लोगों ने कहा है कि दो हज़ार सत्रह से बिजली विभाग में ऊर्जा मित्र के रूप में काम कर रहे हैं। आउटसोर्सिंग कंपनी के माध्यम से सभी को नौकरी दी गई है। पूरे राज्य में पैंसठ सौ ऊर्जा मित्र हैं। एक सब डिवीजन में बीस से पच्चीस ऊर्जा मित्र हैं। प्रत्येक तीन से चार साल में कंपनी बदलती रहती है। जब एक कंपनी में काम करते हैं तब महीने में चार से पाँच हज़ार रुपये वेतन दिया जाता है, वह भी पाँच महीने बाद। समय पर पैसा नहीं दिया जाता, बकाया पैसा भी नहीं दिया जाता। आउटसोर्सिंग कंपनी का कार्यकाल जब पूरा हो जाता है तब कंपनी ऊर्जा मित्रों का पैसा लेकर रफू चक्कर हो जाती है। बता दें, गिरिडीह के मुस्तफाक अंसारी और पवन कुमार वर्मा ने कहा है कि घर घर में जाकर बिजली बिल निकालते हैं, कंज्यूमर को बिजली बिल भुगतान करने के लिए प्रोत्साहित भी करते हैं। एक दिन में एक सौ घरों का बिजली बिल निकालने के लिए कहा जाता है। एक महीने में पंद्रह सौ का टारगेट दिया जाता है। पारा शिक्षकों को वेतन वृद्धि का एक और मौका। राज्य के पारा शिक्षकों को अपनी वेतन वृद्धि का एक और मौका मिला है। इसके लिए दूसरी बार आकलन परीक्षा ली जाएगी। इस परीक्षा को लेने की जिम्मेदारी Jharkhand एकेडमिक काउंसिल को मिली है। यह परीक्षा वैसे पारा शिक्षकों के लिए है जो शिक्षक पात्रता परीक्षा पास नहीं है। वे आकलन परीक्षा देकर अपने वेतन में वृद्धि करा सकते हैं। बता दें, राज्य में पारा शिक्षकों को दस फीसदी अधिक वेतन में वृद्धि के लिए अलग से परीक्षा देने का प्रावधान है। यह आकलन परीक्षा दूसरी बार आयोजित की जा रही है। Jharkhand एकेडमिक काउंसिल के वेबसाइट में आकलन परीक्षा के लिए छब्बीस अक्टूबर तक आवेदन ऑनलाइन जमा किए जाएंगे। एस सी, एस टी और दिव्यांग अभ्यर्थियों के लिए पाँच सौ और सामान्य अभ्यर्थियों के लिए सात सौ पचास रुपये परीक्षा शुल्क रखा गया है। Jharkhand में बालू उठाव पंद्रह अक्टूबर के बाद। Jharkhand में बालू उठाव पर लगी रोक पंद्रह अक्टूबर के बाद से हट जाएगी। रोक हटने के बावजूद प्रदेश में बालू का संकट बना रहेगा। इसकी वजह यह है कि अब तक चार सौ चौवालीस बालू घाटों में से तीन सौ अट्ठाईस बालू घाटों के माइनिंग प्लान को मंजूरी नहीं मिल पाई है।
वहीं चार सौ से अधिक बालू घाटों को पर्यावरण स्वीकृति भी नहीं मिल पाई। नियमतः बिना माइनिंग प्लान मंजूर किए और पर्यावरण स्वीकृति के बिना बालू का उठाव नहीं हो सकता। बता दें, पर्यावरण स्वीकृति लेने से पहले ग्राम सभा से माइनिंग प्लान की मंजूरी देनी पड़ती है। इसके बाद सिया के पास पर्यावरण स्वीकृति के लिए आवेदन देना होता है। पर्यावरण स्वीकृति मिलने के बाद बालू घाटों से बालू उठाव के लिए कंसर्ट टू ऑपरेट मिलता है। अब तक सिर्फ पैंतीस बालू घाटों को ही पर्यावरण स्वीकृति मिल पाई है। महिलाओं को मैया सम्मान का नहीं मिल रहा लाभ, सैकड़ों ने की शिकायत। मुख्यमंत्री मैया सम्मान योजना के लिए हजारों युवतियों और महिलाओं ने आवेदन किया है। अनेकों महिलाओं और युवतियों को इसका लाभ मिलने लगा है, लेकिन प्रखंड में सैकड़ों ऐसी युवतियां और महिलाएं हैं जिनको आवेदन करने के बाद भी इस योजना का लाभ नहीं मिल रहा, जबकि उनके साथ आवेदन करने वाली कई महिलाओं युवतियों को पहली किस्त की राशि के साथ दूसरी किस्त की राशि भी मिल चुकी है। ऐसी स्थिति में पैसा नहीं पाने वाले युवतियों और महिलाओं काफ़ी परेशान और चिंतित हैं। वह समझ नहीं पा रही कि उन्हें आवेदन के बाद भी पैसा क्यों नहीं मिल रहा, उन्हें पहली दूसरी किस्त की राशि क्यों नहीं मिल पा रही, इसकी जानकारी देने वाला भी कोई नहीं। बता दें, ऐसे महिलाओं युवतियों का कहना है कि सरकार या संबंधित विभाग को जिन महिलाओं युवतियों के आवेदन में त्रुटि है या किन्हीं कारणवश पैसा नहीं दिया जा रहा, उन्हें कारणों की जानकारी मिलनी चाहिए ताकि वह उसमें सुधार करा सके। Jharkhand कांग्रेस दो कानूनों को रद्द करने को सीएम हेमंत को लिखा पत्र। Jharkhand कांग्रेस के विधायक दल के नेता रामेश्वर उरांव, प्रदेश अध्यक्ष केशव महतो कमलेश ने सोमवार को मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को पत्र लिखकर लैंड बैंक और भूमि अधिग्रहण के संशोधित कानून को तुरंत रद्द करने की मांग की है। इसके अलावा दलित समुदायों के लिए जाति प्रमाण पत्र निर्गत करने की प्रक्रिया को सरल बनाते हुए सबको जाति प्रमाण पत्र देने की मांग करने के साथ साथ भूमिहीन दलित परिवारों को जमीन पट्टा देने की मांग की है। पत्र में कहा गया है कि रघुवर दास सरकार ने Jharkhand के बाईस लाख एकड़ सामुदायिक जमीन को लैंड बैंक में डाल दिया था। इसके लिए ग्राम सभा की सहमति नहीं ली गई थी। यह लैंड बैंक पेशा कानून का खुला उल्लंघन है। आदिवासी गांव में गांव की सामुदायिक भूमि का विशेष महत्व होता है। धनबाद पुलिस पर कोयला चोरी का आरोप की सीबीआई जांच। Jharkhand हाईकोर्ट ने धनबाद में कोयला चोरी और पुलिस की संलिप्तता की जांच सीबीआई से कराने का आदेश दिया है। जस्टिस एस के द्विवेदी की अदालत ने अपने आवेदन में कहा है कि प्रार्थी की ओर से याचिका में उपलब्ध कराए गए सभी साक्ष्य जांच योग्य हैं। वहीं यह मामला राज्य के महत्वपूर्ण संसाधन कोयला की चोरी से संबंधित है। इसकी जांच सीबीआई से कराई जानी चाहिए। जांच में तथ्य सही पाए जाने पर सीबीआई आगे कार्रवाई कर सकती है। बता दें, न्यायालय ने मामले में प्रतिवादी बनाए गए सभी पुलिस अधिकारियों के खिलाफ भी जांच करने का निर्देश दिया है। मामले में दोनों पक्षों की ओर से बहस पूरी होने के बाद न्यायालय ने सत्ताईस सितंबर को फैसला सुरक्षित रख लिया था।
दुर्गा पूजा से लेकर क्रिसमस तक चौदह ट्रेनों में अतिरिक्त कोच। दुर्गा पूजा, दीपावली, छठ पूजा और क्रिसमस की छुट्टियों के दौरान होने वाली लोगों की भीड़ से निपटने के लिए दक्षिण पूर्व रेलवे ने चक्रधरपुर रेल मंडल से गुजरने वाली दस ट्रेनों और रांची रेल मंडल से गुजरने वाली चार ट्रेनों तीन अक्टूबर से लेकर एक जनवरी दो हज़ार पच्चीस तक विभिन्न तिथियों में अतिरिक्त कोच लगाकर चलाने की घोषणा की है। ट्रेनों में अतिरिक्त कोच लगाने से यात्रियों को कंफर्म टिकट मिलेगा और यात्री आरामदायक यात्रा कर सकेंगे। बता दें, तीन से पंद्रह अक्टूबर तक ट्रेन नंबर एक आठ डबल जीरो पाँच हावड़ा जगदलपुर समलेश्वरी एक्सप्रेस में एक अतिरिक्त स्लीपर कोच लगेगी। अबुआ आवास के लिए पैसा मांगने का आरोप। दुमका के काठीकुंड प्रखंड के पंदन पहाड़ी पंचायत भवन के सामने बुधवार को अबुआ आवास के लिए लाभुकों ने पंचायत सचिव अजीत दा के साथ मारपीट कर सरकारी कार्य में बाधा उत्पन्न की है। एस आई केदारनाथ ने पुलिस बलों के साथ जाकर पंचायत सचिव को चंगुल से सुरक्षित बचाकर थाने लाए। प्रखंड विकास पदाधिकारी ममता मरांडी ने पंचायत भवन जाकर घटना की जायजा ली। जानकारी के अनुसार बुधवार को पंचायत सचिव अजीत दा पंदन पहाड़ी पंचायत भवन जाकर विभाग के आदेशानुसार स्वच्छता को लेकर ग्राम सभा आयोजित करने की तैयारी में जुटे थे। तभी करीब दस बजे तकरारपुर ग्रामीणों ने पंचायत सचिव पर अबुआ आवास लाभुकों के चयन प्रक्रिया में अनियमितता बरतने का आरोप लगाते हुए पंचायत भवन के समीप ही बंधक बनाकर मारपीट की है। घटना में ग्रामीणों के माने तो पंचायत सचिव बिना जांच करे ही पैसों की अवैध वसूली कर आवास की सूची बना दी है। पाकुड़ के मांझी परगना महासम्मेलन में गरजे चंपाई सोरेन। Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री चंपाई सोरेन सोमवार को पाकुड़ के मांझी परगना महासम्मेलन में बांग्लादेशी घुसपैठियों के खिलाफ बिगुल फूंक दिया है। उन्होंने कहा है कि संताल परगना से बांग्लादेशी घुसपैठियों को निकाल फेंकेंगे। साथ ही आश्वासन दिया है कि आदिवासियों से छीनी गई जमीन पर फिर से उनको कब्जा दिलवाएंगे। बता दें, पाकुड़ के शहरकोल पंचायत के गोकुलपुर हॉट मैदान में आदिवासी समाज की ओर से आयोजित मांझी परगना महासम्मेलन में उन्होंने ये बातें कही। चंपाई सोरेन ने कहा है कि हम आदिवासी दुनिया की सबसे पुरानी सभ्यता से हैं। आदिवासियों ने कभी किसी का बुरा नहीं चाहा। हमारे समाज ने किसी भी हाल में किसी के भी सामने घुटने नहीं टेके। चंपाई सोरेन ने कहा है कि संताल परगना की इसी धरती पर बाबा तिलका मांझी, वीर सिद्धू कान्हू, चांद भैरव और वीरांगना फूलो झानो जैसी क्रांतिकारियों ने अंग्रेजों की हुकूमत को चुनौती दी थी। गोड्डा में पुलिसकर्मी को सत्ताईस घंटों तक ग्रामीणों ने बनाया बंधक। गोड्डा के राजा भीठा के भदरिया गांव में अपने महिला मित्र से मिलने गए जमादार रामलाल टुडू को ग्रामीणों ने कमरे में बंधक बना लिया। रात के समय महिला मित्र से मिलने के दौरान आदिवासियों ने बंधक बनाते हुए जोरदार हंगामा भी शुरू किया। दोनों को पोल से बांधकर ग्रामीणों ने पंचायत लगाया। करीब सत्ताईस घंटे के बाद जमादार को पुलिस ने बंधन मुक्त कराने में सफलता पाई है। बता दें, पंचायत के फैसले में जमादार रामलाल टुडू से दो लाख रुपए वसूला गया। पुलिस इस दौरान ग्रामीणों को देर तक समझाते रहे, मगर कोई सुनने को तैयार नहीं थे। आदिवासियों के चंगुल से छुड़ाने में पथरगामा इंस्पेक्टर विष्णुदेव चौधरी, अशोक कुमार के अलावा पुलिस बल तैनात थे।
कांटा टोली को जाम से मिलेगी निजात। Jharkhand की राजधानी रांची में अब ट्रैफिक जाम की समस्या बहुत हद तक कम हो जाएगी। राजधानी में ट्रांसपोर्ट नगर के फेज वन का उद्घाटन और फेज टू का शिलान्यास करने के बाद अब मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन कांटा टोली फ्लाईओवर का उद्घाटन करने जा रहे हैं। बता दें, कांटा टोली फ्लाईओवर का निर्माण दो सौ चौबीस पॉइंट नौ चार करोड़ रुपए की लागत से हुई है। यह फ्लाईओवर बाईस सौ चालीस मीटर यानी कि दो किलोमीटर दो सौ चालीस मीटर लंबा है। इसकी चौड़ाई सोलह पॉइंट छः मीटर है। हेमंत सोरेन शुक्रवार को नवरात्र के दूसरे दिन बत्तीस सौ चौंसठ करोड़ रुपए की इकतीस परियोजनाओं का शिलान्यास एवं उद्घाटन भी करेंगे। रजरप्पा स्थित मां छिन्नमस्तिका मंदिर में दुर्गा पूजा शुरू। दुर्गा पूजा को लेकर राज्य भर के मंदिरों और पूजा पंडालों में तैयारी पूरी कर ली गई है। वहीं देश की प्रसिद्ध शक्तिपीठों में से रामगढ़ के रजरप्पा स्थित मां छिन्नमस्तिका मंदिर में इस दौरान विशेष धूमधाम रहती है। ऐसा माना जाता है कि मां सती की योगनिया भूखी थी, उनकी भूख मिटाने के लिए मां ने अपने सिर को काट दिया था। लोगों का मानना है कि मां के दर्शन से सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती है। शारदीय नवरात्र को लेकर मां छिन्नमस्तिका देवी के मंदिर को फूलों से सजाया जा रहा है। यहाँ एक दर्जन से अधिक कारीगर कोलकाता के विभिन्न प्रकार के फूलों से मंदिर को सजा रहे हैं, जिससे पूरा मंदिर प्रक्षेत्र फूलों की खूबसूरती से महक उठा है। Jharkhand का कुख्यात ज्वेलरी दुकानदार लुटेरा सोनू मोनू गिरफ्तार। Jharkhand का कुख्यात ज्वेलरी लुटेरा सोनू मोनू पुलिस के हाथे चढ़ गया है। दरअसल छत्तीसगढ़ पुलिस ने दोनों लुटेरों को दिल्ली के पहाड़गंज इलाके से गिरफ्तार किया है। इन लोगों ने कुछ दिन पहले ही छत्तीसगढ़ के रामानुजगंज में छह करोड़ रुपए का सोना और चांदी लूट लिया था। ये दोनों ने पलामू, गढ़वा, गुमला, रांची के कई गहनों की दुकानों में डाका डाला था। Jharkhand पुलिस को भी इन दोनों भाइयों की लंबे समय से तलाश थी। Jharkhand पुलिस ने भी पचास पचास हजार रुपये इनाम घोषित कर दिया था। बता दें, छत्तीसगढ़ पुलिस को गहनों की एक दुकान में लूट के मामले में दोनों भाइयों की तलाश थी। इसी गिरोह ने ग्यारह सितंबर दो हज़ार चौबीस को दिन दहाड़े छत्तीसगढ़ के एक ज्वेलरी दुकान में हथियार के दम पर दो करोड़ से अधिक के गहने लूट लिए थे। Jharkhand में बढ़ेगी ठंड। Jharkhand में अगले तीन दिन के लिए मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है और इसमें कहा है कि Jharkhand के कुछ जगहों पर गरज के साथ वज्रपात होने की संभावना है। भारत मौसम विज्ञान विभाग के मौसम केंद्र रांची ने नवरात्र के पहले दिन सुबह में चार येलो अलर्ट जारी किए हैं। मौसम विभाग ने पहला अलर्ट नौ अट्ठाईस पर जारी किया है। इसमें संताल परगना के पाकुड़ जिले में गरज के साथ वज्रपात एवं वर्षा की प्रबल संभावना जताई है। वहीं ग्यारह बीस पर दूसरी चेतावनी जारी करते हुए कहा है कि साहेबगंज और गोड्डा जिले में हल्के दर्ज की मेघ गर्जन तथा वज्रपात के साथ वर्षा होने की संभावना है। वहीं दिन के बारह बजकर सत्रह मिनट पर एक और अलर्ट जारी किया है और इसमें कहा है कि दुमका जिले में गरज के साथ वज्रपात एवं वर्षा होने की प्रबल संभावना है।
सत्रह पुलिसकर्मियों को मारने वाला हार्डकोर नक्सली समेत पांच गिरफ्तार। विधानसभा चुनाव से पहले गुमला में भाकपा माओवादी के खिलाफ पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। गुमला में अलग अलग नक्सली हमले में सत्रह पुलिसकर्मियों को मारने वाला भाकपा माओवादी के कोयल शंख जोन के सब जोनल कमांडर छह लाख रुपए के इनामी रंथू उरांव उर्फ गुरुचरण समेत पांच हार्डकोर नक्सलियों को पुलिस ने गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। बता दें, इन नक्सलियों के पास से भारी मात्रा में हथियार, गोली व आईडी भी बरामद हुआ है। पुलिस ने जंगल में चार आईडी को निष्क्रिय कर दिया। रंथू उरांव गुमला, लोहरदगा व लातेहार जिले में सतहत्तर नक्सली घटनाओं में शामिल रहा है। दक्षिणी छोटा नागपुर क्षेत्र रांची के पुलिस उप महानिरीक्षक अनूप बिरथरे ने गुमला में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बताया है कि गुमला एस पी शंभू कुमार सिंह को गुप्त सूचना मिली थी कि गुमला के हरिना खाड़ व आंजन के घने जंगलों के बीच भाकपा माओवादी के नक्सली घूम रहे हैं। जयराम महतो गिरिडीह के डुमरी से लड़ेंगे चुनाव। J L K M supremo Jairam Mahto Giridih जिले के डुमरी विधानसभा से चुनाव लड़ेंगे। उन्होंने गुरुवार को प्रेस वार्ता कर यह घोषणा की है। पत्रकारों से बातचीत में उन्होंने ये भी कहा है कि उनकी पार्टी किसी से भी गठबंधन नहीं करेगी। उनका दावा है कि उनसे गठबंधन के लिए एन डी ए और इंडिया दोनों गठबंधन ने अप्रोच किया था, लेकिन उन्होंने मना कर दिया है। पार्टी के केंद्रीय अध्यक्ष ने कहा है कि उनकी पार्टी धनबाद जिले के सभी सीटों पर चुनाव लड़ेगी, इसके लिए तैयारी चल रही है। जयराम महतो ने इसके बाद पांच और उम्मीदवारों का ऐलान किया जो आगामी विधानसभा चुनाव में उनकी पार्टी के बैनर तले चुनाव लड़ेंगे। इसमें गिरिडीह के जमुआ विधानसभा सीट से रोहित कुमार दास, साहेबगंज के राजमहल विधानसभा से मोतीलाल सरकार और रांची के तमाड़ विधानसभा से दयंती मुंडा, सरायकेला खरसावां जिले के सरायकेला विधानसभा सीट से प्रेम मरांडी और पलामू जिले के छतरपुर विधानसभा से प्रीति राज को उम्मीदवार बनाया गया है। जे एस एस सी सी जी एल परीक्षा नौ साल से तीन चेयरमैन बदले। जे एस एस सी सी जी एल की नियुक्ति प्रक्रिया तकरीबन नौ साल से चल रही है, मगर अभी तक इस परीक्षा से संकट के बादल नहीं छटे हैं। हर बार नए सिरे से नियुक्ति शुरू हुई, लेकिन किसी न किसी कारणवश यह रद्द होता चला गया है। बता दें, इस दौरान तीन चेयरमैन आए और चले गए। अब ये परीक्षा एक बार फिर सुर्खियों में है। इसकी वजह है कि हाल ही में संपन्न हुई परीक्षा में एक बार फिर अभ्यर्थियों ने गड़बड़ी का आरोप लगाया है। अभ्यर्थियों का कहना है कि इक्कीस और बाईस सितंबर को आयोजित जे एस एस सी सी जी एल की परीक्षा में एक बार फिर से पेपर लीक हुआ है, लेकिन इंटरनेट बंद रहने की वजह से तुरंत सामने नहीं आ सका। इसके अलावा परीक्षार्थियों का यह भी कहना है कि सेंट्रल लेवल के सी जी एल प्रश्न पत्र से गणित, रीजनिंग और कंप्यूटर के हूबहू प्रश्न कॉपी पेस्ट कर दिए गए थे। धन्यवाद।